नमस्कार, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर खोज ख़बर कार्यक्रम। एक बार फिर देश चमक रहा है विश्व मानचित्र पर और इस बार कोरोना के कारण नहीं, कोरोना में जिस तरह से लाखों भारतीय नागरिक मारे गए थे उस समय पूरे विश्व का ध्यान भारत की तरफ गया था, लेकिन इस बार गया है कि किस तरह से देश की चुनी हुई लोकतांत्रिक सरकार अपने ही भारतीय नागरिकों, अपने ही मंत्रियों, अपने ही लोगों की जासूसी करवाती है और सिर्फ जासूसी ही नहीं करवा रही है, उसके लिए वह विदेश की एक ऐसी कंपनी का सहारा ले रही है जो बहुत ही कुख्यात है। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं पेगासस खुलासे की। इस खुलासे ने एक बार हम सबको दोबारा रडार पर लाया है कि क्या भारत एक सर्विलांस स्टेट यानी निगरानी खुफिया जासूसी करने वाला देश बन रहा है। जिस समय हम आपसे बात कर रहे हैं उस समय देश की संसद चल रही है। देश की संसद में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री Amit Shah और उनके मंत्री हमें यह बताने की कोशिश कर रहे हैं कि जो कुछ भी सामने आ रहा है, ये जो अंतर्राष्ट्रीय खुलासा है, जो अपनी तरह का सबसे बड़ा खुलासा है, जिसमें तकरीबन 11 देशों की जो सरकारें हैं किस तरह से वो अपने नागरिकों या बाहर के लोगों पर निगरानी करती हैं, उन पर जासूसी करती हैं, यह सामने प्रमाण के साथ आया है। इसे कहते हैं पेगासस खुलासा। यह जो सॉफ्टवेयर है यह अपने आप में बहुत खतरनाक है। थोड़ा संक्षेप में, हालांकि आप तक जानकारी पहुंची होगी, बस यह जान लीजिए कि यह जो फोन है जो मेरे हाथ में है, जो आपके पास है, बच्चों के हाथ में है, किसी के पास है, उसे अगर सरकार चाहे इस सॉफ्टवेयर पे उसको, उसका नंबर डाल दिया जाए तो हमारे आपके जाने बिना हमारे घर की बातें, हमारी बातें, हम आप जहां बैठे हैं, हमारी जानकारी के बिना हमारे वीडियोस, ऑडियो सब कुछ रडार पर चला जाएगा, वो कहीं और लोग देखेंगे और हमारी जो निजता है, हमारी जो जिंदगी है, वह पूरी की पूरी तरह से बेपर्दा हो जाएगी। यह सब कुछ चल रहा बहुत लंबे समय से भारत में। भारत उसका एक हिस्सा है। जो खुलासा हुआ है उसमें भारत की भी जानकारी सामने आई है और हमें देश के गृह मंत्री संसद में यह समझाने की कोशिश करते हैं कि हमें क्रोनोलॉजी समझनी चाहिए और बाहर एक भीड़ खड़ी हुई है, वह भी हमें बताने की कोशिश कर रही है कि यह इंटरनेशनल कॉन्स्पिरेसी, अंतर्राष्ट्रीय साजिश का हिस्सा है। हम इस कार्यक्रम के जरिए बहुत दो टूक शब्दों में यह कहना चाहते हैं, जासूसी हुई है। जासूसी सिर्फ आम भारतीय नागरिक की नहीं, मोदी सरकार में जो मंत्री हैं उनकी भी हुई है।
जो इलेक्शन कमिश्नर रहे हैं उनकी भी हुई है, तमाम लोगों की रही है, पत्रकारों की तो बड़े पैमाने पर हुई हुई है। सवाल सीधा सा ये है मोदी जी से और गृह मंत्री Amit Shah जी से कि अगर यह जासूसी आपने नहीं करवाई तो सबसे पहला काम देश की संसद और आपका यह होना चाहिए कि वह तुरंत यह पता लगाए, जांच बैठाए कि यह जासूसी किसने की है। क्योंकि आपके राज में अगर आलम यह हो गया है कि विदेशी सॉफ्टवेयर के जरिए, विदेशी कंपनियां, विदेशी सॉफ्टवेयर, विदेशी पूरी की पूरी तकनीक के जरिए अगर भारतीय नागरिकों की सारी की सारी जानकारी हासिल की जा रही है, उनकी जासूसी की जा रही है, तो यह आप पर सबसे बड़ा आरोप है कि आप पूरी तरह से विफल रहे और आप नहीं बता पाए अभी तक कि यह सब क्या चल रहा है, आखिर गड़बड़ घोटाला कहाँ है। क्योंकि ये जो इजरायली कंपनी है यह तो खुलेआम कहती है कि हम ये जो सॉफ्टवेयर है, यह जो जानकारी है, हमारे आपके मोबाइल पे झांकने की जो पूरी की पूरी तकनीक है, यह हम सिर्फ देश की सरकारों को बेचते हैं, हम निजी लोगों को नहीं बेचते हैं। यह जो पूरी की पूरी जानकारी इस समय दुनिया के सामने आई है, इसे सामने लाने का साहसिक काम Forbidden Stories ने किया है, जो फ्रांस की एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, एमनेस्टी इंटरनेशनल ने किया है। सत्रह मीडिया घराने साथ जुड़े हैं, उन्होंने छह महीने की अथक मेहनत से हमारे सामने यह तथ्य पेश किया है कि किस तरह से इजराइल की यह कंपनी जासूसी कर रही है, सरकारों के कहने पे जासूसी कर रही है, संभवतः, क्योंकि अभी तक इसका कोई प्रमाण नहीं है, कंपनी अपनी तरफ कह रही है, सरकारें अपनी तरफ कह रही हैं। लेकिन जो सबसे मजेदार बात है इस सूची में, इस सूची में मोदी सरकार के वह मंत्री भी हैं जिन पर मोदी सरकार को बहुत भरोसा है। सबसे पहला नाम स्मृति ईरानी का। स्मृति ईरानी जो बहुत करीब मानी जाती हैं मोदी सरकार की, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की, जिन पर पूरा का पूरा भार है विपक्ष के नेता Rahul Gandhi को के ऊपर हमला करने का, जिनकी ट्रोलिंग करने के लिए कहीं भी वो मौका पीछा नहीं छोड़ती हैं। उनके जो बहुत करीब संगी साथी हैं संजय काचरू, उनके पिता का, उनके जो नाबालिग बच्चे हैं, बेटे हैं, उनका भी फ़ोन नंबर इस सूची में शामिल है। यहाँ हम आपको बताना चाहते हैं कि इस व्यक्ति को ओएसडी बनाना चाहती थी स्मृति ईरानी, जिसकी मंजूरी मोदी सरकार ने नहीं दी। दोनों एक ही मंत्रिमंडल में हैं, लेकिन हम जानते हैं मोदी सरकार के कामकाज का जो पूरा का पूरा तरीका है, वहाँ मंत्रियों के ओएसडी भी सीधे नहीं आते हैं, उसके लिए भी पूरा का पूरा एक स्ट्रक्चर है।
इस व्यक्ति की निगरानी, इस व्यक्ति का फोन आखिर क्यों सर्विलांस पर डाला गया, इंटरनेशनल सर्विलांस पर डाला गया, यह इसका जवाब तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री Amit Shah और उनकी सरकार के अलावा कोई नहीं दे सकता। सिर्फ मामला यही नहीं रुकता। इस बार जो मंत्रिमंडल में फेरबदल हुआ है उसमें जो सबसे बड़ा नाम, सबसे प्रमुख नाम आया है और जिसको लेकर बहुत बैटिंग मोदी सरकार कर रही थी कि टैलेंट को उसने अपनी जगह दी है, अश्विनी वैष्णव जो नए रेल मंत्री हैं, आयरनी कि आईटी मंत्री भी हैं, उनका भी नंबर है, उनकी पत्नी का भी नंबर है, लेकिन यह उस समय रखा गया जब वह भाजपा में शामिल नहीं हुए थे। 2017 में जब वह बीजू जनता दल उनके लिए सीट छोड़ता है राज्यसभा की, उस पूरी प्रक्रिया में उनका, उनकी पत्नी का और पता नहीं कितने लोगों का फोन इस सर्विलांस पे जाता है। वजह वजह तो सिर्फ सरकार को पता है, वह जो संसद में बताने को तैयार नहीं है। और प्रहलाद पटेल, प्रहलाद पटेल जो मध्य प्रदेश के एक प्रमुख नेता हैं, केंद्र सरकार में मंत्री हैं, उन्हें भी उनके पूरे के पूरे तमाम लोग जो सपोर्ट स्टाफ है, यहाँ तक कि माली का भी नंबर इस सर्विलांस पर है, इस जासूसी के जो पूरी लिस्ट जारी हुई है उसमें है। अब बताइए, जब आलम यह है कि जो मंत्री उनके साथ काम कर रहे हैं, प्रवीण तोगड़िया जैसे लोग जो हिंदुत्व का दूसरे ढंग का ब्रिगेड पैदा करते हैं लेकिन मोदी के विरोधी खेमे के माने जाते हैं, उनका नंबर है, अनगिनत नंबर इसमें हैं। हम सिर्फ आपके सामने यह सवाल रखना चाहते हैं कि जब मोदी सरकार को अपने ही प्रिय मंत्रियों पे भरोसा नहीं, उनका नंबर इस पूरी की पूरी जासूसी वाली जो लिस्ट है उसमें शामिल है, तो बेचारा पत्रकार कहाँ खड़ा होता है? क्योंकि पत्रकारों की लिस्ट तो बहुत लंबी है जिन पर हम अलग से बात करेंगे। उनके मंत्रियों के बाद निशाने पर आते हैं Rahul Gandhi, और Rahul Gandhi का नाम या नंबर नहीं होता तो हो सकता है बहुत बड़े पैमाने पे लोगों को संदेह होता कि यह सूची सही है कि नहीं। लेकिन देखिए आलम, सिर्फ Rahul Gandhi ही नहीं, उनके साथ उनकी टीम में काम करने वाले सचिन राव, अलंकार सहित तीन चार लोग और जो उनके बहुत करीबी माने जाते हैं, सबके नंबर सर्विलांस पर हैं, सब पर जासूसी हो रही है।
यह शायद अपने आप में भारतीय लोकतंत्र के लिए बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण क्षण है, जब एक सरकार अपने मंत्रियों के साथ-साथ जो प्रमुख विपक्षी दल है उसकी हर गतिविधि को ट्रैक करने के लिए, उस पर निगाह रखने के लिए, उस पर जासूसी करने के लिए उनके फ़ोन को निशाने पर डालता है और इसके लिए अंतर्राष्ट्रीय तंत्र का, अंतर्राष्ट्रीय जासूसी तंत्र का सहारा लेता है। वह भी तब जब इस सरकार को अपार बहुमत संसद में हासिल है, तमाम संस्थाएं उनकी अपनी संस्थाओं की तरह काम कर रही हैं, उनकी साख बिल्कुल दूसरे ढंग से गिरावट की ओर जारी है, कहीं से भी कोई चुनौती नहीं मिल रही, तब भी मोदी सरकार Rahul Gandhi के फोन को ट्रैक करती है, उस पर जासूसी करती है, उसके अपने लोगों पे जासूसी करती है। और तो और Prashant Kishore, जिनकी वजह से जो दूसरे ढंग का इलेक्शन मैनेजमेंट करते हैं, उनका फोन कुछ महीने पहले तक जासूसी की लिस्ट में शामिल है। यानी जब वह Rahul Gandhi और प्रियंका गांधी से दिल्ली में मुलाकात कर रहे थे कुछ समय पहले तक, तब तक संभवतः उनका फोन इस जासूसी तंत्र में सुना जा रहा था, देखा जा रहा था। हम जानते हैं कि पश्चिम बंगाल में किस तरह से ममता बनर्जी को सत्ता से हटाने के लिए सारी कमान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने हाथ में ली। उस समय भी यह जासूसी चल रही थी। ममता बनर्जी के जो रिश्तेदार अभिषेक बनर्जी, उनका फोन भी सर्विलांस पे डाला गया, उनका फोन भी इस जासूसी पे डाला गया। यह मामूली जासूसी नहीं है, क्योंकि घरेलू जासूसी तो चलती ही रहती है फोनों पर, हमारी आवाजाही पर। इस जासूसी में जिस तरह का पूरा का पूरा नेटवर्क विकसित किया जाता है कि आपकी पल पल की खबर दूसरे व्यक्ति के सामने होती है, जो सुनना चाहता है वो आपका फ़ोन चालू करता है, फोटो लेता है, वीडियो लेता है, ऑडियो सुन सकता है, ऑडियो रिकॉर्ड कर सकता है, वीडियो रिकॉर्ड कर सकता है। यह सब किया जा रहा था इस पूरे के पूरी प्रक्रिया में। जिन पत्रकारों को निशाने पर रखा गया, जिनकी जासूसी करवाई गई, की गई, उनकी लिस्ट बहुत लंबी है। इसमें सिद्धार्थ वरदराजन से लेकर रोहिणी सिंह से लेकर प्रंजय गुहा ठाकुरता, जो NewsClick के साथ जुड़े हुए हैं, ये सब लोग आते हैं।
इन सबको निशाने पर क्यों लिया गया? जितने नाम मैंने आपके सामने गिनाए, वह अलग ढंग की पत्रकारिता कर रहे हैं, वह पत्रकारिता को जिंदा रखने की कोशिश कर रहे हैं बहुत ही मुश्किल समय। लेकिन सिर्फ यही नहीं रहे, वे पत्रकार भी जो मुख्य धारा के बड़े-बड़े अखबारों में हैं, उन्हें भी निशाने पर लिया गया, उनकी भी जासूसी की गई, चाहे वो इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्टर हों या फिर हिंदुस्तान टाइम्स के रिपोर्टर। इसमें हिंदी के एक पत्रकार, युवा पत्रकार भी शामिल हैं, रुपेश कुमार सिंह, और उन्हें इस बात पे फक्र है कि उनका नाम भी इस सूची में आया है। हमने रुपेश से बात की जो झारखंड में रहते हैं, रांची से थोड़ी दूर। आइए सुनते हैं उनकी कहानी, किस स्टोरी के बाद उन्हें लगता है कि उन्हें इस जासूसी के पूरे नेटवर्क पर डाला गया।
आपका बहुत स्वागत है रुपेश जी। हम अपने दर्शकों को बता दें कि रुपेश जी आ, हिंदी के वह पत्रकार हैं जिन्हें इस बात का सम्मान मिला कि पेगासस में जो पूरी सूची जारी हुई है उसमें इकलौते हिंदी के पत्रकार होने का गर्व जो है रुपेश कुमार सिंह को मिला है, जो झारखंड में रहते हैं, झारखंड के रामगढ़ में, रांची से करीब 40-45 किलोमीटर दूर जिला है। पैंतीस साल के रुपेश बहुत लंबे समय से संघर्ष के एक अलग मिसाल पेश करते हैं पत्रकारिता में। हम उनसे ही जानना चाहेंगे कि आखिर ये जो उनको सर्विलांस पे रखा और इतने करोड़ रुपए खर्च किए गए होंगे निश्चित तौर पे, आपके तीन चार फोन सर्विलांस पे थे, पेगासस पे थे, आ, कौन सी स्टोरी थी रुपेश जी? क्योंकि हम जानते हैं कि आपने जो स्टोरी की थी एनकाउंटर पर, उसने बहुत खलबली मचाई थी। फिर आपके साथ जो हुआ, जिस तरह से आपको 2019 में जिस तरह से किडनैप करके ले जाया गया, फिर आप 6-7 महीने 180 दिन करीब जेल में रहे, आपने किताब लिखी। मामला क्या था, क्यों सर्विलांस पर आपको रखना पड़ा झारखंड में?
दरअसल यहाँ पे झारखंड, जैसा कि सभी लोग जानते हैं कि खनिज पदार्थ से भरा हुआ प्रदेश है, आदिवासी बहुल प्रदेश है। झारखंड के ही गिरिडीह जिला में एक पारसनाथ पहाड़ है, वो मधुबन थाना अंतर्गत पड़ता है। वो पारसनाथ पहाड़ जैन धर्मावलंबियों के लिए सम्मेद शिखर है, वो जैन धर्मावलंबियों का विश्व प्रसिद्ध तीर्थ स्थल है। तो वहां पे 9 जून 2017 को पुलिस के जरिए खबर आती है कि एक मुठभेड़ माओवादियों के साथ हुई है उनकी, और उसमें एक 10 लाख का इनामी माओवादी मोतीलाल बास्के मारा गया। और जो अखबार में दूसरे दिन खबर छपती है 10 जून को, तो एक लुंगी पहना हुआ, एक गंजी पहना हुआ आदमी बगल में एसएलआर रखा हुआ। तो हम लोग भी जानते हैं पत्रकारिता में इतने दिनों से हैं कि माओवादी वर्दी में रहते हैं, वो लुंगी गंजी में एसएलआर लेके नहीं चलते। तो हम लोगों को डाउट हुआ और मैंने इस पे ग्राउंड रिपोर्टिंग करनी चाहिए, और मैं ग्राउंड पे गया और ठीक उसी दिन, मतलब कि 10 जून को घटना के अगले दिन ही वहां मधुबन में कल्याण निकेतन में सीआरपीएफ का कैंप है। उस समय यहाँ के डीजीपी हुआ करते थे डीके पांडे, वो एक विशेष हेलीकॉप्टर से वहां पे आए और उन्होंने तत्कालीन एसपी अखिलेश बी वाडियार को ऑन कैमरा एक लाख रुपया कैश दिया, जाओ और तुम लोग इस हत्या का जश्न मनाओ, पार्टी करो, इस तरह से बोल। तो जब मैं उसी दिन वहां पे था और मैंने जब वहां पे तहकीकात की तो पता चला वो जो मोतीलाल बास्के था उसका घर वहीं पे पारसनाथ पहाड़ की तलहटी में चिरुआ बेरा नामक गांव में था, उनका ससुराल बगल में ढोलकट्टा था और वो डोली मजदूरी का काम करता।
कब से आपके फोन को जो इजरायली पूरी की पूरी मशीनरी है, जो सॉफ्टवेयर है, उसके नेटवर्क पे डाला गया?
बस इस घटना के एक महीने बाद, कुछ दिनों के बाद आ रहा है, कोई डेट नहीं आ रहा है, लेकिन वो एक महीना के बाद से डाला गया। उसका कारण यही था,
कब तक रहा? कब तक रहा?
ये तो कहना मुश्किल है क्योंकि जो नंबर मेरा था वो नंबर जेल जाने के बाद खत्म हो गया, बंद हो गया, यानी कि तब तक तो रहा है। लेकिन जो मेरे दो परिजनों का नंबर और भी जो सर्विलांस पे है वो अभी भी है या नहीं है, ये कहना मुश्किल है।
वो आपने कब से इस्तेमाल करना शुरू किया या वो सर्विलांस पे कब गए जो आपके परिजनों के दो नंबर हैं, क्योंकि कुल मिला के तीन नंबर आपके सर्विलांस पर गए थे?
नहीं, जब मुझे, जब मैंने वो रिपोर्टिंग करी और उस रिपोर्टिंग के बाद एक बड़ा मूवमेंट खड़ा हुआ, जब भी मैं रिपोर्टिंग पे जाता था तो आ, मुझे लगता था कि मेरा फोन मतलब सर्विलांस पे है, क्योंकि जब किसी को फोन करता था तो उससे आवाज आती थी, तो मैंने फोन को अवॉइड करना शुरू। तो मुझे लगता है कि उसके बाद ही उसने मेरे परिजनों के फोन को भी निशाना बनाया। और खास करके जब मैं जेल गया, जब मेरी गिरफ्तारी हुई बाद में, तो उस दौरान कि मेरे परिजन किससे किससे बात कर रहे हैं, किस वकील से मिल रहे हैं, उस समय इनके दोनों के फोन नंबर को उन्होंने बहुत अच्छे से टेप किया है।
खतरा क्या, आपको क्या लगता है अभी जो पेगासस पेगासस का जो पूरा खुलासा हुआ है, किस बात पे उनको डर है? इतना पैसा भी खर्च किया उन्होंने।
ये बात क्या है? जी जी जी, मुझे लग रहा है कि जो पूरे झारखंड में ही नहीं, जो मिनरल्स बहुल क्षेत्र हैं, वहां जिस तरह से अभी सरकार का अभियान चल रहा है, खास करके देसी विदेशी पूंजीपतियों के को खनिज पदार्थ सौंपने के लिए, जिस तरह से सीआरपीएफ के लगातार कैंप बनाए जा रहे हैं, जिस तरह से आदिवासियों पे हमले बढ़े हैं, वो हमारी रिपोर्टिंग में लगातार प्रमुखता से रही है। और उस रिपोर्ट के बाद भी मैंने लगातार जो रघुवर दास सरकार के एमओयू थे, खास करके सैकड़ों एमओयू उन्होंने पूंजीपतियों के साथ किया था, उस पर हमने सवाल खड़े किए थे। हमने जो ये विकास की अवधारणा है कि आदिवासियों को विनाश करके हम विकास करेंगे, हम जंगल पहाड़ को विनाश करके विकास करेंगे, हमने इस विकास की अवधारणा में भी सवाल किया।
तो मुझे लगता है कि सिर्फ जो है मेरे लिखने से सिर्फ झारखंड के लोगों को दिक्कत नहीं था, बल्कि उसका जो पूरा जो देसी विदेशी पूंजीपति हैं, जो कि खास करके इस मिनरल बहुल क्षेत्र में अपनी कंपनियां सस्ते दामों पे जमीनें लेके खोल रही हैं, तो उनको खतरा था। इसलिए लग रहा है कि उसने मेरा निशाना बना था।
एक खबर और जिस पे ध्यान देना बहुत ज़रूरी है, इस समय देश की जो सर्वोच्च अदालत है सुप्रीम कोर्ट, वह सिडिशन पर लगातार बात कर रही है। उसके ऑब्जर्वेशंस आ रहे हैं, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के ऑब्जर्वेशंस आ रहे हैं कि यह जो राष्ट्रद्रोह का पूरा का पूरा कानून है, जो पूरी की पूरी धाराएं हैं, इन्हें हटाया जाना ज़रूरी है। और ठीक इस समय हम पाते हैं कि दो साहसी महिला पत्रकार पहुंचती हैं सुप्रीम कोर्ट। वे खटखटाती हैं सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा। अनुराधा भसीन जो जम्मू में हैं और शिलोंग टाइम्स की संपादक पेट्रिशिया मुखिम, इन दोनों ने मिलकर सुप्रीम कोर्ट में सिडिशन का जो कानून चल रहा है इसको ख़त्म करने, इसकी कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी को चेक करने के लिए याचिका दाखिल की है। हम बात करते हैं अनुराधा भसीन से जानने के लिए कि आखिर इस समय वह क्यों पहुंची सुप्रीम कोर्ट।
अनुराधा जी, अनुराधा भसीन जी, बहुत स्वागत है NewsClick में। और हम आपसे बिल्कुल सीधे सीधे जानना चाहेंगे, एक बार फिर आपने सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया है, सिडिशन जो लॉ है उसको चुनौती देते हुए, क्या सोचकर आप और पेट्रिशिया दोनों लोग संयुक्त रूप से गए हैं? थोड़ा हमें बताइए कि क्या आपने सोचा और आप देश की सर्वोच्च अदालत के पास पहुंची।
सेडिशन का जो लॉ है पिछले कई आ, सालों से, बल्कि कई दशकों से, अंग्रेज चले गए लेकिन वो कानून छोड़ गए और हमने जिसको अपना लिया, ये एक गलत तरीके से इसका इस्तेमाल हुआ है पिछले कुछ दशकों में to crack down on dissenters, opposition, civil society activist या मीडिया पर्सन्स। और आज की डेट में हम देखते हैं और डेटा अवेलेबल है, uh, कुछ रिपोर्ट्स आई हैं कि इनकी जो नंबर्स हैं ऑफ केसेस जो सेडिशन के हैं वो बढ़ रहे हैं, तेज़ी से बढ़ रहे हैं, ख़ास तौर पे 2016 के बाद। और मैं समझती हूँ मीडिया जो है वो इस सिचुएशन में सबसे ज़्यादा इम्पैक्टेड है। Uh, सिर्फ यही कानून नहीं है, और बहुत से कानून हैं जो जिनका गलत तरीके से जो, जो जिनको रूल बुक में नहीं होना चाहिए, क्योंकि उनको इस, उनका इस्तेमाल इस तरह से किया जाता है कि आप लोगों को खामोश कर दें, उनको साइलेंस कर दें। वो इस्तेमाल होते हैं नेशनल सिक्योरिटी के नाम पे, वो इस्तेमाल होते हैं टेररिज्म को हटाने के नाम पर, बट ज़्यादातर देखा ये जाता है कि लोगों की आवाज़ बंद करने के लिए वो इस्तेमाल होते हैं, जिसमें कन्विक्शन रेट बहुत कम होता है। सेडिशन का भी कानून वैसा ही है।
और एक एक डेड लॉ है जिसको एक
अभी सुप्रीम कोर्ट भी काफी बोल रहा है, ऑब्जर्वेशंस आ रहे हैं जजों के।
इस्तेमाल बिल्कुल बिल्कुल। और जो ऑब्जर्वेशंस बल्कि आज के नहीं है, साठ साल से वही सेम ऑब्जर्वेशंस आ रहे हैं। आप केदार सिंह की जजमेंट को देख लीजिए, तब से अब तक कितनी जजमेंट्स हो चुकी हैं which look like एक रेपिटेशन जो उसी जजमेंट का कि ये जो सिडिशन है उसको डिफाइन किया जाता है बट लीगल टर्म्स में नहीं किया जाता है कि अगर आपने कुछ बोल दिया, सिर्फ बोलना कुछ, कुछ लिखना कुछ जो है वो अपने आप में एक सेडिशन नहीं है, कंस्ट्रू करता है।
तो आप दोनों पत्रकारों ने कब सोचा, कैसे ये दिमाग में आया कि,
देखिए मेरी बात हाँ पेट्रिशिया से होती रहती है और अक्सर हम, हम काफ़ी जो विमेन ग्रुप्स के और ये खासतौर पर मीडिया ग्रुप्स के हम मेंबर्स भी हैं और ज़्यादातर उसमें मेंबर्स हैं जो मेनलैंड इंडिया से हैं और ख़ासतौर पे दिल्ली में रहने वाले। दिल्ली से जब आप देखते हैं चीज़ों को और बाकी जगहों से देखते हैं तो शायद बहुत सारे पत्रकारों को अंदाज़ा नहीं होता है कि जिन हालात से हम गुजर रहे हैं कॉन्फ्लिक्ट एरियाज में, वो इससे कहीं ज़्यादा प्रिकेरियस होते हैं, कहीं ज़्यादा।
क्योंकि आप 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 जम्मू कश्मीर में, वो नॉर्थ ईस्ट में।
मैं जम्मू कश्मीर नॉर्थ ईस्ट में है, सो that is it. तो ये कॉन्वर्सेशन शुरू हुई एंड uh, बल्कि काफ़ी अरसे से चल रही है। हम एक दूसरे से कई अक्सर बात करते हैं कि हाउ uh, जो uh, यहाँ पे पत्रकारिता जो है uh, उनके एरिया में और हमारे एरिया में uh, बाकी uh, हिंदुस्तान के हिस्सों से कहीं ज़्यादा मुश्किल है। बहुत कुछ झेलना पड़ता है, बहुत सारे चैलेंजेस हैं, बहुत सारे यहाँ पे एक सिर्फ एक स्टेट या थ्रेटन नहीं कर रही होती या कोई पॉलिटिकल फोर्सेस नहीं कर रही होती, ये मिलिटराइज्ड जोन्स हैं। सो, कितनी थ्रेट्स के साथ मिलिटेंट्स हैं, सिक्योरिटी फोर्सेस हैं, आर्म्ड हैं, और इसमें वल्नरेबिलिटी मीडिया की बहुत ज़्यादा होती है। और अक्सर इस किस्म के कानून जो हैं वो इन इन एरियाज में, इन रीजन्स में ज़्यादा इजीली एप्लीकेबल होते हैं।
जासूसी सरकार ने करवाई या सरकार के इशारे पे किसी ने की, जासूसी तो हुई है और इस जासूसी को नकारना बहुत मुश्किल है। इस जासूसी को जिस तरह से उजागर किया अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मीडिया घरानों ने मिलकर, वह भी अपने आप में ऐतिहासिक है। और उससे यह समझ आता है कि इस तरह की खबरें करने वाले जो वेब पोर्टल्स हैं, जो मीडिया घराने हैं, उनको सरकार निशाने पर क्यों लेती है, सरकार उनके खिलाफ प्रोपेगेंडा अभियान क्यों चलाती है।
यह क्यों साबित करना चाहती है कि जो कुछ हम इस देश को, इस लोकतंत्र को बचाने के लिए कर रहे हैं, वह दरअसल देश के लिए नहीं, किसी और के लिए है। जबकि हैरानी की बात है कि जान को जोखिम में डालकर, इतनी नफरतों को झेलकर पत्रकार, पत्रकारों की यह बिरादरी जिसकी संख्या कम हो सकती है लेकिन उसकी आवाज़ बहुत मुखर है, वह लगातार लोकतंत्र को बचाने के लिए हर ज़रूरी कदम हर सही समय पर उठाने से परहेज नहीं करती। हम NewsClick में इस बात के लिए दृढ़ प्रतिज्ञ हैं कि सच हमेशा जिंदा रहना चाहिए। शुक्रिया।